NIFTY and bank Nifty analysis video. आज भी मार्केट ने काफी अच्छे मूव्स दिए, काफी सारे लोगों को प्रॉफिट्स बनाने का मौका भी मिला और बहुत सारे लोगों ने प्रॉफिट्स बनाए भी, उसके स्क्रीनशॉट भी मुझे उन्होंने भेजे। तो आज जो चैनल पर सबसे पहली बार आए मैं उनको बता दूं कि मैं डेली इवनिंग में 8 से 9 बजे आपको कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स देता हूं जो मार्केट में NIFTY और bank NIFTY के लिए आपके सपोर्ट और रेजिस्टेंस की तरह काम कर सकते हैं। जो आप अभी चार्ट पे ये ब्लैक लाइंस देख पा रहे हैं, ये वही पॉइंट्स हैं, ये वही लेवल्स हैं जो मैंने आपको टेलीग्राम चैनल में दिए थे और वही मैंने यहाँ पे मार्क करके रखे हुए हैं। जितने पॉइंट्स में मूवमेंट हुआ है मैंने सिर्फ उतने पॉइंट्स ही यहाँ पर मार्क करके रखे हुए हैं। आपको जो लेवल्स दिए मैं दिखा देता हूं। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है Options For Tomorrow का। ये चैनल फ्री है सबके लिए, सिर्फ एक ही यही एक चैनल है, बाकी कोई भी ना तो कोई पेड ग्रुप है ना कोई पेड चैनल है, सिर्फ only and one free options for tomorrow का टेलीग्राम चैनल पर है। आप चाहें तो इस चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं इन इंपॉर्टेंट अपडेट्स के लिए। तो कल कल इवनिंग में मैंने आपको 9:45 पे कल नाइट में आपको ये इंपॉर्टेंट लेवल्स दिए थे, जिससे कि नाइट से लेके मॉर्निंग तक आप इन लेवल्स को ड्रॉ कर सके अपने चार्ट में और एनालाइज कर सके। चार्ट को कैसे यूज करते हैं इस पर मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं डिटेल्ड, और उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चाहें तो उस लिंक को देख सकते हैं। उसमें मैंने इन सारे टूल्स को यूज करना बताया है, कैसे यूज कर सकते हैं। और फिलहाल ये लेवल्स मैंने दिए हैं, आप चाहें तो इस वीडियो को पॉज करके इनको वहां पे टेली कर सकते हैं। तो जितने पॉइंट्स में मूवमेंट हुआ है वो मैंने ड्रॉ कर रखा है NIFTY और bank NIFTY का। बाकी मॉर्निंग में मैं प्री ओपन अपडेट भी दे देता हूं कि Gap Up या गैप डाउन कितने पॉइंट से होने वाला है, उस पर उसको चेक कैसे करते हैं उस पर भी ऑलरेडी मैं एक वीडियो बना चुका हूं, उसका भी डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। आप चाहें तो Gap Up या गैप ओपनिंग कैसे देखते हैं वो भी आप वीडियो चेक कर सकते हैं। तो ये सारे मैसेजेस आपसे मिस ना हो, आप चाहें तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। और इन लेवल्स ने कैसे क्या किया काम, मार्केट में कैसे क्या हुआ वो हम देख लेते हैं अभी। तो NIFTY ने आज आपको ओपनिंग दी और पहली कैंडल बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजिंग कैंडल थी क्योंकि डोजी कैंडल बनी। डोजी कैंडल जो होती है वो आप जानते हैं कि अपर शेडो होती है, लोअर शेडो होती है। तो दोनों शेडो होने का मतलब है कि मार्केट में कोई भी प्रेडिक्शन करना, मतलब अनडिसिसिव कैंडल इसको बोलते हैं कि या तो ये ऊपर भी जा सकता है मार्केट इसके बाद या फिर नीचे भी जा सकता है, क्योंकि जो मूवमेंट हुआ है वो ऊपर और नीचे दोनों साइड हुआ है। तो मैं हमेशा सजेस्ट करता हूं कि मार्केट जब भी ओपन हो तो आप कृपया कर पहली कैंडल में कभी भी ट्रेड मत करें, कोशिश करें कम से कम 3 से 4 कैंडल का वेट करने का, 15 से 20 मिनट का, क्योंकि एक्चुअली में क्या होता है कि बहुत सारी पोजीशंस जो पीछे से कैरी फॉरवर्ड होती हैं तो लोग एकदम से Gap Up या गैप डाउन होने पर, जैसे किसी ने पुट फॉरवर्ड किया है कल, वो जैसे ही गैप डाउन देखता है तो वो अपनी पोजीशन को एग्जिट करता है। कुछ लोग नई पोजीशन बनाते हैं, तो पहली 2-3 कैंडल में, एक या दो कैंडल में बहुत ही ज्यादा फ्लक्चुएशन होता है मार्केट में, जिसकी वजह से आप मार्केट अच्छी तरीके से प्रेडिक्ट नहीं कर सकते कि क्या मूवमेंट हो सकता है। इसलिए आप कोशिश करें कि वेट करें।
अब यहां पर हुआ क्या कि अगली कैंडल ने इस लेवल को एक अच्छी तरीके से ब्रेक कर दिया और जब इसने पुरानी कैंडल के क्लोजिंग को ब्रेक किया तो यहां पे आपको एक छोटा सा कंफर्मेशन मिल सकता था कॉल के लिए। यहां पे जिन्होंने कॉल में पोजीशन बनाई उनका स्टॉप लॉस क्या रहेगा, पिछली कैंडल का लोअर बॉडी, जैसे ये ये आपका स्टॉप लॉस हो सकता था जो 17930 है और आप एंट्री ले रहे थे 17939 पे, सिर्फ 10 पॉइंट का स्टॉप लॉस था। और यहां के बाद मार्केट ने आपको पहले ये लेवल टच करा दिया है। उसके बाद जिन्होंने यहां एग्जिट कर लिया बहुत अच्छी बात है, दोबारा वेट किया किसी सिग्नल का, तब आपने अगर एंट्री ली। जैसे कि यहां देखिए कोई सिग्नल नहीं दिख रहा था क्योंकि ये लेवल के बीच में मूवमेंट था। इस लेवल पे जब इस कैंडल ने एक बड़ा ब्रेकआउट दिया, मैंने आपको हमेशा बोला है कि जब भी किसी रेजिस्टेंस का कोई भी प्राइस ब्रेकआउट देती है तो 90% से ज्यादा चांस है कि वो उसको एक बार रीटेस्ट जरूर करेगी कि क्या ये जो पहले रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा था क्या ये अब सपोर्ट बना है या नहीं। तो यहां देखिए बिल्कुल सेम ये ब्रेकआउट मिला आपको, यहां पर एक बार इसने रीटेस्ट किया और दोबारा जब अपने पुराने बॉडी को, जब इसने पुराने जहां रेजिस्टेंस की तरह काम कर सकता था, जहां पे मार्केट गिर सकता था, उसको जब ब्रेक कर दिया तो एक बाय सिग्नल कॉल का दिया हमें। तो यहां से एक छोटा सा कॉल का फिर से एक ट्रेड बन सकता था जो आप यहां पे एग्जिट कर सकते थे। आपने यहां पे एग्जिट क्यों किया? क्योंकि पहले तो एक रेड कैंडल बनी जिसकी अपर शेडो देखिए ज्यादा थी। अपर शेडो का मतलब हुआ कि बायर्स ने कोशिश की मार्केट को ऊपर ले जाने के लिए, लेकिन सेलर्स का वहां पे पावर थोड़ा सा ज्यादा हो गया और उन्होंने वापस मार्केट को क्लोज नीचे की साइड कर दिया। तो यहां पे सेलर का थोड़ा सा हमें पावर ज्यादा दिख रहा है, जिससे हमें लगता कि शायद हमें पोजीशन को एग्जिट करना चाहिए। और अगली कैंडल रेड कैंडल ने जब इस लेवल को ब्रेक कर दिया तो वो कंफर्मेशन दे दिया कि अब मार्केट नीचे जा सकती है। तो अगर आपने यहां कहीं पोजीशन बनाई थी 17980 पे, तो आप यहां पे 1810 पे एग्जिट कर सकते थे आराम से। तो और उसके बाद जब इस लेवल को ब्रेक कर दिया, देखिए इसको ब्रेक करने के बाद पुट के साथ आप छोटा सा ट्रेड था, छोटे से लेवल थे, और यहां पर एक मुझे पैटर्न दिखा फिर से एक बार। ये एक बहुत ही अच्छा पैटर्न था जो नेक लाइन ब्रेक होते ही आपको डाउनफॉल दे सकता था। इस पैटर्न का नाम बताइए। अच्छा चलो, कुछ लोग बोलते हैं कि मैं ही बता दूं पैटर्न का नाम, तो डबल टॉप है, यहां पे एक टॉप वन और ये टॉप टू, तो ये दो टॉप बने। यहां पे टॉप डबल टॉप अक्सर हमें क्या बताता है, जिन्होंने कोर्स में भी सीखा है वो भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और उन्होंने प्रॉफिट भी बुक किया है इससे। तो कोर्स ऑप्शन ट्रेडिंग का जो कोर्स है उसके बारे में वीडियो के सबसे लास्ट में बताऊंगा। तो जो कोर्स के बारे में जानना चाहते हैं, इच्छुक हैं सीखने के, वो वीडियो में बने रहें, मैं सबसे लास्ट में आपको कोर्स के बारे में बताऊंगा। तो यहां से कुछ लोगों ने पुट की एंट्री ली और अच्छा खासा एक प्रॉफिट इस लेवल पे निकाल दिया। और ये पैटर्न एक दोबारा जैसे इंगल्फिंग कैंडल बना हुआ है यहाँ पे बुलिश इंगल्फिंग, तो बुलिश इंगल्फिंग आपको अप ट्रेंड के बारे में बताता है। यहाँ पे आपको कंफर्मेशन मिला, ये आपका स्टॉप लॉस होता।
और यहाँ पे एंट्री लेने के बाद आप एक अच्छा लेवल यहाँ पे टच कराए हैं और ये आपका सेकेंड लेवल टच हो गया। तो यहाँ पे आप एग्जिट, जिन्होंने यहाँ एग्जिट कर लिया बहुत अच्छी बात है, और जिन्होंने थोड़ा सा रिस्क लेके अगले लेवल पे एग्जिट किया है उन्होंने एक अच्छा प्रॉफिट बुक किया। फिर यहाँ पे देखिए फिर दोबारा आपको डबल टॉप पैटर्न दिखा, एक अच्छा पैटर्न यहाँ पे नेकलाइन ब्रेक हुई और यहाँ पर एक पुट का एक अच्छी एंट्री बनी और आप एक अच्छा प्रॉफिट देख रहे हैं। इस लेवल तक आप प्रॉफिट बुक कर चुके हैं। अभी भी अगर किसी ने होल्ड करके रखा हुआ है तो शायद वो इस लेवल तक का वेट कर सकता है, क्योंकि अभी यहां पे कोई भी रिस्क नहीं दिख रहा है रिवर्सल का और मार्केट लगभग नीचे जा ही रही है लेवल के हिसाब से। तो बात कर लेते हैं कल क्या कर सकते हैं NIFTY में। और तो आप हमेशा जानते हैं कि अगर मैं जैसे किसी भी मार्केट, मान लीजिए कहीं भी Gap Up देके अगर किसी भी इन बीच लेवल में दे, तो मैंने आपको हमेशा बोला है लेवल के बीच में अगर मूवमेंट हो रहा है इसका मतलब बहुत कम रेंज में मूवमेंट हो रहा है, तो ये एक रेंज बाउंड या साइडवेज मार्केट हो गई, उसमें ट्रेड मत करिए, सबसे ज्यादा सेफ है। अपनी चीजों पर कंट्रोल करिए। और अगर किसी भी सपोर्ट या रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट देती है, अगर इस लेवल का ब्रेकआउट देती है तो फिर हम ऊपर हम एक रिटेस्ट का इंतजार करेंगे इस लेवल पे, और उसके बाद अगर एक अप मूव देती है तभी हम ऊपर की बाइंग के लिए कॉल के साथ जा सकते हैं। अगर मार्केट कहीं भी ओपनिंग, मान लीजिए गैप डाउन ओपनिंग देती है और इस लेवल को रेजिस्ट करती है बार बार, मतलब इसका ब्रेकआउट नहीं कर पाती है, उसके बाद हमें एक फॉल दिखता है, तो फिर हम पुट के साथ जा सकते हैं इस टारगेट के लिए। अगर इस टारगेट पे हमको कोई भी खतरा रिवर्सल का खतरा मींस अगर आपको रिवर्सल पैटर्न नहीं दिख रहा है तो फिर हम जा सकते हैं अगले टारगेट के लिए। और देख लेते हैं आज कुछ लोगों ने बढ़िया सा प्रॉफिट बुक किया है, अच्छे अच्छे प्रॉफिट्स हैं, बहुत सारे लोग प्रॉफिट्स के स्क्रीनशॉट मुझे शेयर करते रहते हैं जिन्होंने कोर्स से भी सीखा है या फिर कहीं से भी सीख रहे हैं, सीखना बहुत जरूरी है। और इन्होंने एक अच्छा प्रॉफिट लगभग 4500 का एक अच्छा प्रॉफिट बुक किया है। 902 का thank you so much before many losses after in profit with your course, thank you very much. Right entry plus patience plus confidence, यही तीन चीजें हैं जो इन भाई साहब ने बोला है और आपको प्रॉफिट की तरफ ले जाएंगे। कोर्स से बहुत कुछ सीख लिया है सर, 18,000 का बहुत अच्छा प्रॉफिट है। He is the same person जिन्होंने कल 84,000 का पुट में एक अच्छा प्रॉफिट बुक किया था। ये जो आप स्क्रीनशॉट देख रहे हैं 919 का, ये शायद इनकी कल की पुट फॉरवर्ड थी जो आज इन्होंने गैप डाउन ओपनिंग पे एग्जिट की है। तो ये एक अच्छा प्रॉफिट था। और 663 का मॉर्निंग प्रॉफिट सर, अच्छी बात है, सुबह सुबह प्रॉफिट सर, पहला प्रॉफिट, मजा आ गया, वेरी गुड। 555 का, 2745 का, thanks sir, after course I never book loss and my amount increase day by day, it's very good, best of luck. और I am beginner so booking small profit 307, profit होना जरूरी है, अगर आप बिगनर हैं तो छोटा प्रॉफिट है, ये आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड करता है, ये बहुत जरूरी चीज है। 10 के लॉस से कवर हुआ हूं sir, saying is also earning, all credit goes to your knowledge and patience, very good. आप भी इन चीजों का ध्यान रखें।
यहाँ भी एक अच्छा प्रॉफिट है। और thank you sir for course for individual trade with profit, very good. 670 का एक अच्छा प्रॉफिट है शुरुआत में। गुरुजी ऑफिस जाने के पहले ही profit, thank you, <laughs> very good. 200 का एक अच्छा प्रॉफिट और 4000 morning profit, love you sir, love you too. और 1426 का एक अच्छा प्रॉफिट है यहाँ पर। इतनी खुशी टिप वाले से ज़्यादा कमा कर नहीं मिली जितना आपने नॉलेज से, अपने नॉलेज से थोड़ा कमा कर मिलती है। ये तो एक अ, बिल्कुल जेन्युइन सी बात है कि आप अगर खुद से किसी चीज़ को सीख रहे हैं और उससे प्रॉफिट बुक कर रहे हैं तो उससे ज़्यादा खुशी की बात कुछ नहीं हो सकती। तो knowledge is the key to regular success, ये हमको पता है। और again profit, thank you sir, morning star, very good. 964 का थैंक यू सर, कोर्स बहुत कुछ सीखने को मिला, गुड। आप देखिए सीखते रहिए, वो बहुत जरूरी है। सर आपका कोर्स लिया है जब से प्रॉफिट ही हो रहा है, वेरी गुड। ये भी एक अच्छा प्रॉफिट है, 450 रुपीज़ का एक प्रॉफिट है। यहाँ पर भी एक फर्स्ट प्रॉफिट इन्होंने किया है, 826 का इन्होंने पहले का प्रॉफिट शायद शेयर किया हुआ है और ये आज भी एक अच्छा प्रॉफिट इन्होंने बुक किया है, इन्होंने भी एक अच्छा प्रॉफिट बुक किया है। बाकी तो इस तरीके से लोग शेयर करते रहते हैं, स्क्रीनशॉट्स मुझे देते रहते हैं, मैं शेयर करता रहता हूं, जिससे कि बाकी लोगों का भी कॉन्फिडेंस बिल्ड होता रहे। और अब देख लेते हैं आगे bank NIFTY का क्या रहा मूवमेंट। देखिए अभी यहाँ पे मार्केट मूवमेंट दे रही है, आपको लेवल तक ले जाने की कोशिश कर रही है। तो bank NIFTY का मूवमेंट देख लेते हैं कैसा रहा आज का। और bank NIFTY ने भी बिल्कुल कुछ वैसा ही किया, बाकी इस लेवल को एक बार ब्रेक किया है तो लगभग कुछ लोगों ने इसमें पुट में एक एंट्री बनाकर छोटा सा प्रॉफिट बुक किया। उसके बाद एक बड़ी कैंडल ने इस लेवल का ब्रेकआउट दिया। इस ब्रेकआउट के बाद इस कैंडल ने एक अच्छा सपोर्ट लिया और एक बहुत बढ़िया लेवल के साथ आपको एक अच्छा प्रॉफिट यहां पर देखने को मिल गया। इसके बाद देखिए ये पैटर्न आपको यहां पे दिख गया, एक अच्छा साफ पैटर्न, बिल्कुल साफ पैटर्न है डबल टॉप का। और जिन्होंने कोर्स पे सीखा उन्होंने भी एक अच्छी तरीके से तुरंत इसको एनालाइज किया और मुझे मैसेज भी किया कुछ लोगों ने, और उन्होंने कुछ एंट्री यहां पर बनाई और एक अच्छा फॉल देखने को मिला हमें। इस लेवल पे देखिए ये फिर एक बुलिश इंगल्फिंग पैटर्न बन गया, जिसकी वजह से रिवर्सल पैटर्न हमको देखने को मिला। तो अगर आपने यहां पे भी एग्जिट किया तो एक अच्छा प्रॉफिट आप यहां से बुक कर चुके हैं पुट के साथ। और यहां पर अगर कॉल के साथ गए तो यहां पे हमने एग्जिट किया यहां पर, क्यों अगर हम यहां पे एग्जिट कर रहे हैं कॉल का, क्योंकि हमको यहां पे फिर से एक डबल टॉप दिख गया, एक टॉप और ये दूसरा टॉप। तो ये हमने जैसे एग्जिट किया तो हमने दोबारा फिर पुट के साथ एंट्री बना ली, इस कॉल को एग्जिट करके और एक अच्छा प्रॉफिट बुक कर लिया। अब मार्केट देखिए नीचे के लेवल पर पहुंचने वाली है, तो जो लोग अभी वेट कर रहे होंगे उनका प्रॉफिट रेगुलर बढ़ रहा होगा। अभी भी मेरे पास बहुत सारे स्क्रीनशॉट्स आ रहे हैं, मैं बाद में टेलीग्राम में शेयर कर दूंगा। जिन लोगों का स्क्रीनशॉट रह गया है उनका मैं बाद में शेयर कर दूंगा। तो इसी तरीके से कल भी हम लेवल के हिसाब से देख सकते हैं मार्केट का मूवमेंट। अगर मार्केट एक अच्छा Gap Up देती है हमको और यहाँ किसी लेवल पे सपोर्ट लेती है तो फिर हम ऊपर की बाइंग के लिए जा सकते हैं कॉल के साथ। और हम हर लेवल पे कोशिश करेंगे चेक करने की कि अगर हमें रिवर्सल पैटर्न नहीं मिल रहा है, कोई भी रिवर्स पैटर्न नहीं दिख रहा है, तो हम अपनी पोजीशन को होल्ड करें और अगले लेवल तक का अपना टारगेट बनाकर चलें। अगर मार्केट कहीं रेजिस्टेंस लेती है और नीचे की तरफ फॉल देती है तो फिर हम पुट के साथ जा सकते हैं और सेम लेवल के साथ हम काम कर सकते हैं। अगर इस लेवल पे हमको कोई रिवर्सल पैटर्न नहीं दिखे तो फिर हम अगले पैटर्न के लिए जा सकते हैं। तो ये जो इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं, इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं, ये आप चाहते हैं कि आपसे मिस ना हो तो टेलीग्राम आप ज्वाइन कर सकते हैं। और अब बात कर लेते हैं कोर्स के बारे में जो लोग वेट कर रहे हैं। मैं बता दूं, आप सीधे अपने हमारी वेबसाइट, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा कोर्स ज्वाइन करने के लिए, और OptionsForTomorrow dot com पे जा सकते हैं। यहाँ पे कोर्स वन है, ओनली फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज का है। इसमें लगभग दो घंटे का पूरा एक कंटेंट है। इसमें रिकॉर्डेड वीडियोस हैं जो मैंने खुद रिकॉर्ड की हैं आपके लिए, और इसमें बहुत कुछ है सीखने के लिए। एज अ बिगनर के लिए सबसे बेस्ट है। और in the money, at the money, out the money, ये स्ट्राइक प्राइस क्या होती है, स्टॉप लॉस क्या होता है, ये सारे इंपॉर्टेंट टर्म्स जो यूज किए जाते हैं ऑप्शंस ट्रेडिंग में। बाकी ऑप्शंस ट्रेडिंग क्या है, रियल वर्ल्ड के एक एग्जांपल के साथ मैंने सरल भाषा में हिंदी में समझाने की कोशिश की है। बाकी नाइन कैंडलस्टिक पैटर्न्स हैं, जैसे मैं अभी बात कर रहा था, जो बुलिश इंगल्फिंग और इन पैटर्न, इस तरीके के नाइन पैटर्न्स मैंने समझाए हैं बहुत अच्छी तरीके से। बाकी चार्ट पैटर्न्स है, जैसे डबल टॉप की बात की मैंने, ऐसे आठ चार्ट पैटर्न्स हैं। ट्रेडिंग साइकोलॉजीज के बारे में भी बात की है मैंने, जिसमें आप कैसे अपने इमोशंस को कंट्रोल करें, किस तरीके से ट्रेड लें, किस तरीके से ओवर ट्रेड ना करें, ये सब चीजों पे मैंने बात की है। बाकी चार्ट रीडिंग पर भी बात की है, टेक्निकल एनालिसिस पे, टूल्स को कैसे यूज करें, इसमें ऑलमोस्ट सब कुछ मैंने गाइड करने की कोशिश की है। आप चाहें तो इस तरीके से कोर्स को स्टडी कर सकते हैं। बाकी कोर्स टू में कुछ स्ट्रेटजीज हैं जो आप इसको स्टडी करने के बाद इंप्लीमेंट कर सकते हैं, पेपर ट्रेडिंग कर सकते हैं, एनालिसिस कर सकते हैं, अपने नॉलेज को टेस्ट कर सकते हैं। मैं ये रिकमेंड जरूर करूंगा कि आप जब भी कहीं से भी सीखें तो पहले उस चीज को पेपर ट्रेडिंग के थ्रू जरूर से जरूर प्रैक्टिस करें। दस से पंद्रह दिन अपने नॉलेज को टेस्ट करें, अपनी एक्यूरेसी को बढ़ाएं। पेपर ट्रेडिंग कैसे करना है उस पर ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूं, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सबसे बेस्ट है आप कॉम्बो कोर्स ले सकते हैं, इसमें आपको दोनों कोर्स एक साथ मिल जाएंगे, कोर्स वन और कोर्स टू। इसमें आपको दो सौ रुपए का प्रॉफिट हो जाएगा क्योंकि ये सिर्फ ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज का है। तो मान लीजिए आप कॉम्बो कोर्स लेना चाहते हैं, मैं आपको सबसे पहले एक झलक दिखा देता हूं कि कोर्स में आपको किस तरीके का कंटेंट मिल जाएगा।
तो कुछ इस तरीके का आपको वीडियोस मिलेंगे। इसमें कॉम्बो कोर्स में ऑलमोस्ट 12 मॉड्यूल्स हैं, 14 वीडियोस हैं, ढाई घंटे का पूरा एक कंटिन्यू डिटेल्ड कोर्स है। आप चाहें तो इसको स्टडी कर सकते हैं, कोई जोर जबरदस्ती नहीं है, ये सब आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप नॉलेज लेना चाहते हैं तो आप इस कोर्स को ले सकते हैं। तो कोर्स ज्वाइन करने के लिए सिंपल आप ज्वाइन कॉम्बो कोर्स पर क्लिक कर सकते हैं और फिर आप पेमेंट के पेज पर पहुंच जाएंगे। यहाँ पे आप सिंपल अपनी ईमेल और फोन नंबर डाल के पेमेंट प्रोसीड कर सकते हैं। पेमेंट के सारे ऑप्शन आपके पास हैं, PhonePe, Google Pay, Paytm, credit card, debit card, जिससे भी आप पे करना चाहें। पेमेंट करने के बाद अगर ऑटोमेटिकली आपका कोर्स डाउनलोड नहीं होता है, कोर्स की फाइल डाउनलोड नहीं होती है, कोर्स की जिप फाइल है अगर वो डाउनलोड नहीं होती तो आपको घबराना नहीं, सिंपल आप पेमेंट का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अपने ईमेल और पेमेंट का स्क्रीनशॉट मुझे इस व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर दीजिएगा। मैं आपको डायरेक्ट कोर्स डाउनलोड करने का लिंक दे दूंगा, जिसको आप डाउनलोड करने के बाद उस जिप फाइल को अपने फाइल मैनेजर ऐप में जाकर एक्सट्रैक्ट कर लेंगे तो आपको सारी वीडियोस मिल जाएंगी। सो थैंक यू गाइस, मिलते हैं कल फिर एक नई वीडियो के साथ बहुत जल्द। Thank you very much.